israel के यमन में किए गए हमले में 33 लोगों की मौत हो गई। यमन के स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक जो जानकारी सामने आई है, israel के दोहे दाह में हुए हमले में 33 लोगों की जान चली गई है। ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें, स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ये जानकारी दी गई है। 33 लोगों की मौत की पुष्टि स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से की गई है। israel अब हूती आतंकियों पर लगातार एक्शन ले रहा है। देखिए, अब तक हमास से शुरू हुआ ये पूरा जंग का सिलसिला हिजबुल्लाह को किस तरीके से खत्म करने के लिए आगे बढ़ा और उसके बाद अब हूती विद्रोही जो लगातार हिजबुल्लाह और हमास के समर्थन में israel को टारगेट कर रहे थे, अब israel का तीसरा टारगेट क्या हूती विद्रोही होंगे, ये बड़ा सवाल था। लेकिन अब जो है israel की ओर से हूती विद्रोहियों पर हमला करके इसका एक मैसेज दे दिया गया है। यमन के स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक जो जानकारी सामने आई है, israel के दोहे दाह में हुए हमले में 33 लोगों की जान चली गई है। ये बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें, स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ये जानकारी दी गई है। 33 लोगों की मौत की पुष्टि स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से की गई है। israel अब हूती आतंकियों पर लगातार एक्शन ले रहा है। देखिए, अब तक हमास से शुरू हुआ ये पूरा जंग का सिलसिला हिजबुल्लाह को किस तरीके से खत्म करने के लिए आगे बढ़ा और उसके बाद अब हूती विद्रोही जो लगातार हिजबुल्लाह और हमास के समर्थन में israel को टारगेट कर रहे थे, अब israel का तीसरा टारगेट क्या हूती विद्रोही होंगे, ये बड़ा सवाल था। लेकिन अब जो है israel की ओर से हूती विद्रोहियों पर हमला करके इसका एक मैसेज दे दिया गया है।
News nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए news nation के इस QR code को स्कैन करें।